नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं PGDM क्या होता है, PGDM के लिए शैक्षिक योग्यता क्या चाहिए, कितने दिनों का कोर्स होता है, एडमिशन प्रोसेस क्या है, फ़ी कितने लगते हैं, पूरे डिटेल्स में मैं आपको बताने वाला हूं PGDM course के बारे में। PGDM क्या होता है? यह भारत में कई इंस्टीट्यूट द्वारा पेश किए जाने वाले दो साल का फुल टाइम मैनेजमेंट कोर्स है। इस कोर्स को विभिन्न संस्थानों और उनके सिलेबस के आधार पर चार या छः सेमेस्टर में विभाजित किया जा सकता है। इसको जो है चार से छः सेमेस्टर में विभाजित किया गया है। जो संस्थान भारत में PGDM course चला रहे हैं वे भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय के तहत AICTE के द्वारा मान्यता प्राप्त होते हैं। PGDM course संरचना और PGDM के विषय लगभग MBA के समान होता है। PGDM जो हमारा कोर्स है ये आपको MBA के समान होता है। इनके बीच मात्र अंतर सिर्फ एक है। MBA एक आपको डिग्री प्रदान करता है, जबकि PGDM एक पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कोर्स है। PGDM प्रोग्राम किसी भी यूनिवर्सिटी से संबंध नहीं हो सकता है, इसलिए इसे डिग्री कोर्स के रूप में नहीं माना जा सही जाता है। PGDM का पूरा नाम क्या है? Post graduate diploma in management. PGDM के लिए शैक्षिक योग्यता क्या चाहिए? PGDM में एडमिशन लेने के लिए छात्र किसी भी स्ट्रीम से टेन प्लस टू यानी कि बारहवीं के साथ साथ तीन साल की ग्रेजुएशन डिग्री प्राप्त होना चाहिए। ग्रेजुएशन में कम से कम उसके पास पचास प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए और एस सी एस टी में जो लोग आते हैं कैटेगरी में उनको जो है पैंतालीस प्रतिशत मार्क्स चाहिए। PGDM के सिलेबस क्या है? Subject of study financial accounting, business economy, basic of mathematics and statistics, business English. PGDM कितने समय का होता है? PGDM course में आमतौर पर दो साल में चार सेमेस्टर होते हैं और कभी-कभी ये छः सेमेस्टर का भी हो जाता है। PGDM course की खास बात यह है कि इसका सिलेबस हर चार से पाँच साल में बदल जाता है, क्योंकि industry based advanced advanced course है। इसमें guest lecturer, seminars, panel discussion, workshop ETC भी होते हैं, जिससे विद्यार्थियों का संपूर्ण विकास हो सके।
Subject in PGDM finance, marketing, accounting, human resource, information technology, operation management, supply chain management. PGDM के बाद रोजगार के क्षेत्र, PGDM course करने के बाद रोजगार क्या होते हैं देखिए। ब्लूमबर्ग मुंबई में है, रिसर्च एंड एजुकेशन इंस्टीट्यूट है, power grid corporation of India limited है, नित्या सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन हैदराबाद में है। PGDM के बाद job profile manager, accountant, retailer या retailing manager, teacher and professor, public relation officer. दोस्तों आपको हम बताएं कि PGDM क्या होता है, कितनी योग्यता होनी चाहिए PGDM course करने के लिए, कितने साल का होता है, एडमिशन प्रोसेस क्या है, आपको मैं बताया। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।